हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। सरकारी स्कूल में बिना परीक्षा के शिक्षक बनने का एक सुनहरा अवसर, केंद्रीय विद्यालय शिक्षक भर्ती 2024। नया नोटिफिकेशन दो राज्यों से है। सभी पोस्ट में सभी सब्जेक्ट की vacancy आपको देखने को मिलेगी। बाल वाटिका टीचर्स की vacancy है जहां NTT वाले बिल्कुल APPLY कर सकते हैं। PRT की vacancy है, TGT की, PGT की vacancy है। तो पहला नोटिफिकेशन जो कि केंद्रीय विद्यालय दीपाटोली से है और दूसरा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है मकरपुरा से vacancy है। सैलरी जो है मैं आप लोगों को बता देती हूँ। सबसे पहले PGT पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की जो सैलरी रहती है 27,500। TGT के लिए जो है 26,200 250 सैलरी है। PRT में जो सैलरी है 21,250 है। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए अगर आप APPLY करना चाहेंगे तो प्राइमरी में 21,250 सैलरी रहेगी और सेकेंडरी में जो है सैलरी जो है 5,000 अधिक है, 26,250। स्पेशल एजुकेटर में भी जो है प्राइमरी टीचर्स के बराबर है सैलरी। रीजनल लैंग्वेज टीचर्स के लिए जो है एज पर केवीएस नॉर्म्स के अकॉर्डिंग सैलरी है। गेम्स टीचर, योगा टीचर के लिए भी प्राइमरी की ही सैलरी है। स्टाफ नर्स की पर डे के अकॉर्डिंग है 750। डांस कोच की, बाल वाटिका टीचर्स की और प्राइमरी टीचर्स की, इनकी जो है सभी की समान है सैलरी। यहाँ पर लिखा है कि BEd is must for the post of PGT and TGT। अब नोटिफिकेशन हम देख लेते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट की है। तो सबसे पहले केंद्रीय विद्यालय नंबर 3 वायुसेना स्थल मकरपुरा बड़ोदरा गुजरात की vacancy है। सबसे पहले इसे कवर कर लेते हैं, सारी चीजें समझ लेते हैं। परीक्षा नहीं होगी, केवल इंटरव्यू रहेगा। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की vacancy है जिसमें साइंस स्ट्रीम से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की vacancy है। Commerce, economics, mathematics, computer science, English and Hindi की vacancy है। TGT के लिए जो है Hindi, English, Sanskrit, mathematics, social science and science की vacancy है। प्राइमरी टीचर्स की vacancy है, म्यूजिक टीचर की है, computer instructor, sports coach, yoga instructor, dance, staff nurse की है, स्पेशल एजुकेटर की है और बाल वाटिका टीचर्स की है जहां NTT वाले APPLY कर सकते हैं। अब देखें यहाँ पर इंटरव्यू जो है 22 मार्च 2024 को 8:30 बजे रहेगा। इन्होंने बोला है कि एक दिन पहले 21 मार्च 2024 को चार प्रतियां बिना किसी प्रमाण पत्र के विद्यालय कार्यालय में जो है आपको जमा करानी है, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म को आप लोगों को जो है जमा कराना है। और जब इंटरव्यू रहेगा नेक्स्ट डे तो अंक तालिका या प्रमाण पत्रों की मूल प्रति अपने साथ लेके जानी है। PGT या TGT के लिए जो है बीएड जरूरी है। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को लिंक शेयर किया जाएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन चेक करने को मिलेगा। साथ में एप्लीकेशन फॉर्म के लिए जो लिंक है वो भी आपको मिल जाएगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप नीचे तक चेक करेंगे, वहां पर आप लोगों को स्कूल की मेन वेबसाइट का लिंक मिलेगा, ठीक है, ताकि आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकें। बाकी जो है आप खुद भी गूगल कर सकते हैं, ये स्कूल की मेन वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है।
उसके बाद जो है नीचे इन्होंने दिया है यहाँ पर क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन जो है मास्टर डिग्री के साथ में बीएड आपका मास्टर डिग्री में 50 परसेंट मार्क्स, टीजीटी के लिए कह रहे हैं बैचलर डिग्री में 50 परसेंट मार्क्स और सीटेट आपका paper टू क्वालिफाई होना चाहिए। पीआरटी के लिए जो है सीनियर सेकेंडरी 50 परसेंट मार्क्स के साथ में और डीएलएड आपने किया है या डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में आपने किया है, बीटीसी किया है, बीएसटीसी किया है, जो भी आपने किया है, या फिर आपने बीएड भी अगर करा है ग्रेजुएशन के साथ में 50 परसेंट मार्क्स के साथ में, तो भी ये पीआरटी के लिए एलिजिबल कह रहे हैं। और यहाँ पर जो है सी टेट और एस टेट को भी जो है इन्होंने एस टेट को भी कहा है कि अगर आपने आपके राज्य का टेट क्वालिफाई किया है लेवल वन तो आप पीआरटी में APPLY कर सकते हैं। ठीक है, म्यूजिक के लिए म्यूजिक में जो है आपके पास डिग्री होनी चाहिए। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर में कंप्यूटर साइंस में आपने बीई बीटेक किया है, BCA, MCA, MSc computer science से किया, या फिर आपने किसी भी सब्जेक्ट से जो है ग्रेजुएशन की है, मास्टर डिग्री अगर आपने की है और कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप एलिजिबल हैं। स्पेशल एजुकेटर के लिए बीएड स्पेशल एजुकेशन में होनी जरूरी है। गेम्स स्पोर्ट्स कोच के लिए बीपीएड वाले APPLY कर सकते हैं और नर्सिंग में आपके पास डिप्लोमा है या फिर डिग्री है तो APPLY कर दें आप। डांस कोच को के लिए जो है बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास और साथ में सर्टिफिकेट कोर्स डांस में। बाल वाटिका टीचर्स में ट्वेल्थ के साथ में जो है डीई सी एड वाले, प्री स्कूल एजुकेशन वाले, नर्सरी टीचर यानी NTT कोर्स वाले या बीएड नर्सरी से किया है तो आप APPLY कर दें। बाल वाटिका आया की vacancy है। नेक्स्ट जो vacancy है जो कि केंद्रीय विद्यालय दीपाटोली से है, ये रांची झारखंड में है और यहाँ पर भी PGT, TGT, computer instructor, games coach, counsellor, special educator, nurse की vacancy है। यहाँ पर पीआरटी की और बाल वाटिका टीचर्स की vacancy नहीं है। यहाँ पर साक्षात्कार की date जो है 21 मार्च है, ध्यान रखें। सभी पदों की पात्रता, शैक्षणिक योग्यता, पंजीकरण प्रपत्र के बारे में अधिक जानकारी के लिए केंद्रीय विद्यालय दीपाटोली की जो ये मेन वेबसाइट है इस पर विजिट करना है, यानी आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म यहीं पर मिलेगा। साक्षात्कार के लिए पूर्ण रूप से भरा हुआ पंजीकरण प्रपत्र संबंधित कागजातों के साथ डाक द्वारा विद्यालय के ड्रॉप बॉक्स में या फिर विद्यालय के ड्रॉप बॉक्स में गूगल फॉर्म के माध्यम से या फिर कैसे भी जो है आप लोग 20 मार्च 2024 तक जमा करवाना अनिवार्य है। आवश्यक निर्देश ये हैं कि यहाँ पर 18 से पैंसठ वर्ष तक के कैंडिडेट APPLY कर सकते हैं। साक्षात्कार के लिए कोई टीए डीए नहीं दिया जाएगा।
और अलग अलग पदों के लिए अलग अलग आवेदन करना रहेगा। अंग्रेजी और हिंदी दोनों माध्यम से पढ़ाने के लिए जो है आपकी प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए। कंप्यूटर की थोड़ी सी नॉलेज मांगते हैं। साक्षात्कार में भाग लेने के लिए पंजीकरण आवश्यक है, यानी आपका साक्षात्कार अगर साढ़े दस होता है, साढ़े आठ बजे आपको स्कूल परिसर में पहुंचना है। और जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं आवेदन पत्र के साथ में जो आप लोग लेके जाएंगे, फोटोकॉपी और फोटो ज़रूर लेके जाएं। दोबारा से इन्होंने सैलरी यहाँ पर, ये अलग नोटिफिकेशन है तो अलग से दिया हुआ है, और भी जो है डिटेल में पढ़ लें। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैंने आप लोगों को बता दी है। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को कहाँ मिलेगा, तो अभी आप लोगों को मेन वेबसाइट पर जाना है। केंद्रीय विद्यालय मकरपुरा की जो vacancy है, तो यहाँ अनाउंसमेंट सेक्शन में आपको नजर आएगा, नहीं भी नजर आ रहा है तो व्यू ऑल पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखें application form for contractual teacher for interview 2024-25 second number पर है, इसे डाउनलोड करना है। ठीक है, इसी तरीके से जो है केंद्रीय विद्यालय दीपा दीपा टोली रांची में है जो झारखंड में, तो यहाँ पर भी आप लोगों को व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे, क्योंकि बहुत सारे जो है नोटिफिकेशन आते रहते हैं, तो सबसे ऊपर ही मिल रहा है आपको interview for part time contractual panel.